इसका output क्या होगा इस program का यह less than है तो इसको less than मानिए i equal to zero i less than 50,000 अब जो यहाँ पर integer की range है अगर हम इसको turbo c c++ compiler माने तो इसका range क्या होगा जीरो से लेकर 32767 और यहाँ पर minus 32768 अब बात यह है कि यह 50,000 इससे ज़्यादा है जब zero से यहाँ तक जाएंगे इसके बाद यहसी बढ़ेंगे तो यह आपको यहाँ ले जाएगा और फिर आप यहाँ पर आएंगे तो यह unending loop की तरह चलता रहेगा तो यह infinite loop बनेगा a 13.5 है b 13.5 है एगर भी आप print करना चाहते हैं क्योंकि float में जो precision है छे देंगे तो 13.5 13.5 दोनों में print होगा अब यहाँ पर i equal to zero है और main में आपने यहाँ पर i दिया i print कराया तो यहाँ पर यह क्या print होगा यह zero print होगा फिर i plus plus किया यह one हो जाएगा अब i क्योंकि आपकी external value है तो इसका मतलब यह value intact रखेगा फिर well call करेंगे आप well के अंदर कुछ pass नहीं किया गया है तो यह i hundred है तो जैसी print कराएंगे तो आपका i hundred print होना चाहिए फिर अपने इसको 101 कर दिया है और उसके अदर प्रिंट कराएंगे तो 101 आना चाहिए फिर आप well कर रहें फिर 100 जाएगा फिर यह 100 print होगा ऐसा होना चाहिए तो आप देखें 0, 100, 101 और 100 x, y, s equal to 2, s है s is equal to, s into is equal to 3, तो s को क्या मिलेगी value, s is equal to s into 3 याने की 2 into 3 तो यह 6 है तो यहाँ पर आप 6 पास कर रहें यहाँ भी 6 पास कर रहें आपने 6 पास किया यहाँ पर, a पे 6 है और यहाँ पर भी 6 है अब बात यह है कि t यहाँ पर 8 है, तो a plus is equal to minus 5 मतलब a is equal to a minus 5 इसका मतलब 6 minus 5, कितना होगyouya 1, और t है t minus 4 याने 8 T है T-4 यानि की 8-4 कितना हुआ? 4 4 प्लस 1 रिटन करेंगे यहां रिटन होगा यहां 5 बतलब 5 Y की जगा 5 आएगा यहां पर यह रिटन होगा Y को Y को प्रिंट करें S तो खर 6 आएगा यहां पर आप देखे पा रहे है S पे कोई चेंड नी हो रहा है तो 6 आएगा 6 और 5 हो गया अब X के बारे में बात करते हैं इस वाले के बारे में इसको क्या मिलेगा? अब आप देखें T equal to T equal to 8 minus 4 हो चुगा यानि T 4 हो चुगा आप तो अगली बार यहां T use करेंगे तो 4 होगा हो ठीक? तो यहां पर आपका A6 है A6 है A को आपने 1 असाइन किया और T equal to T equal to T plus A यानि कि यह आपका value एक हो चुगी है 4 अब देखें यहां पर अपना पहला 6 तो आ गया दोसरा भी 5 आ गया next वाले में T plus is equal to A A में क्या value भेज़े रहे? 6 और A को आपने 1 असाइन किया यहां पर और T is equal to T plus A कितना हो गया? T आपका क्या value थी? 4 4 के बाद तो कोई change नहीं किया आपने तो 4 plus A क्या होगा यह value? A आपका T यह T A यह A1 है T equal to 4 हो गया यह आपका A1 हो गया तो यह 4 plus 1 किता हो गया? 5 अब 5 return क्या कर रहे है? A plus T यह आप return क्या कर रहे है? 5 plus 1 5 plus 1 तो कितना हो गया? 6 return यह 6 यहापर 6 आएगा ऐसे आएगा है static int count equal to 5 है count आप दिखा रहे हैं और count minus minus करने है हर बाद जब count को check कर आ रहे है 0 से तो यह main को दुबारा call कर रहा है static value अपनी value retain करता है तो पहली बार में तो यह 5 print हो जाएगा यहाँ पर फिर count minus minus होगा इसका मतलब 1 minus हो गया यानि कि अभी हाँ 4 से match करेंगे 4 not equal to 0 4 not equal to 0 हो तो फिर से main call करेंगा लेकिन अभी static value अपनी value retain करेंगी तो आप यहाँ इसको 4 कर चुके है तो यह आप 4 हो जाएगी फिर आप 4 print करेंगे चार print हो जागा फिर यह pass होगा यह 0 तक इस तरीके से करेंगा यानि कि 5,4,3,2,1 ऐसे print हो जाएगा 5,4,3,2,1 अगला है आपका i यह less than है i equal to 1, i less than 5, i plus plus आप i pass कर रहे हैं इसको इसमें हो क्या रहा है कि यहाँ i कोई दिक्कत नहीं है तो यह 1 से लेकर 5 तक की value लेगा लेकिन यह वो static value है वी equal to 1 यह अपनी value retain करेगा इसका मतलब सबसे पहले x में क्या है 1 v में क्या है 1 तो 1 x में 1 है v में 1 है और v में 3 है यह v 3 है और v plus x मतलब v equal to v plus x v में क्या है 1 x में क्या है 1 1 plus 1 1 plus 1 और यहाँ पर 3 और भी है तो कितना मिल के हो गया 3 3 और आपने एक और चीज़ यहाँ पर कर रखी है जब आपने 1 पास किया v को 3 किया यहाँ पर आपने v plus x plus b वेजा है यहने कि 3 plus 1 plus 2 अगली बार में क्या होगा अगली बार में बता जेता हूँ आप इसको बहुत अच्छ अप्रिशेट कर लेंगे v जो है वह आप क्या हो चुका है v plus equal to x है तो v अब 1 x से बढ़ चुका है और v की value जो होगी वो change value मिलेगी यहाँ पर यहाँ पर अगली बार 2 मिलेगा यहाँ पर 2 pass होगा v plus equal to x होगा यहाँ आप v को v से ही add करेंगे v plus x plus v b pass करेंगे 3 करके तो आपका 9 आएगा इस तरीके से 13 और 9 अठरा भी इस तरीके से आएगा अगला है x आपका 4.5 यह x 4.5 है और आपका float y है float f और x into equal to 2.0 तो सबसे पहले fx pass करें x into equal to 2.0 मतलब है x के पास 4.5 value है यह इसका मतलब है x equal to x into 2.0 यह नहीं 9.4 0 into 2.0 तो कितना आएगा 9 9.0 आप 9.0 इसके इंदर भेज रहे है अगले कि आप यहाँ पर x x value प्रिंट करा रहे है न इस जगा पे तो x की value क्या होगी आपकी यह देखेगा और उसके बाद x यहाँ पर आपने pass किया तो a को मिल गई आपकी 9.0 9.0 में आपने फिर से a को add कर दिया यानि कि 9.0 के साथ आपने 4.5 को add कर दिया यानि कि 1.3 आया और a a आपने pass किया a कोन सा गया यह x यह x value गही ना यही तो pass किया 9.0 9.0 प्लस 5 इस तरीके से 9.4 अगर आप करेंगे तो आपको मिलेगी 9 प्रस 13.5 लेकिन x इकोल टो x माइनस 4.5 यह वाली value यानि x क्योंकि आपका x यहाँ पर इस जगह पे यहाँ पर 9 हो चुका था 9 माइनस 4.5 कितना है यह 4.5 ठीक तो अगर इसको देखें और मैं इसको run कराओं आपके सामने इसको proper इसको run कराते हैं इसको प्रोग्राम है आपका यह y है x आपने 4.5 ले रखा है इसी तरीके से आपने x equal to 2.0 किया याने कि 9 point अब इसको 4.5 into 2 कर दिया यह 9 जाएगा 9 इसको पास होगा 9 के साथ 1.3 आइड होगा यहाँ पर 9 के साथ 9 के साथ 1.3 आड होगा तो यहाँ पर हो जाएगा यह 10.3 यह 10.3 आएगा उसके बाद 10.3 आड हो जाएगा 10.3 के साथ आप x equal to x minus 5 कर रहे है क्योंकि 9 हो चुका है न यह 9 minus 4.5 हो गया 4.5 4.5 के साथ 4.5 के साथ आप यह आड करें कितना यह पहले पिछली वाली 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 मदब 10.3 तो कितना आना थी 15.8 समतिंग आना जाहिए चलिए इसको रन कराते है यह देखिए 4.5 और 14.8 14.8 तो यह आपर x आपकी वाली आएगी यह आपका 4.5 आएगा क्योंकि यह हो तो यही से आजाएगा यही से इसको मिल जाएगा और y जो आएगा आपको मिलेगा आपका 14.8 यह इसका result रहेगा इसको फिर से देखिए इसको फिर से रन कराता हूँ 4.5 और 14.8 यह वाली रहेगी इसकी अब next वाली बिनाते हैं error बताइए एकर इस program में कोई error है तो num आपने लिया 2 और ld के साथ print करा दिया लॉंग है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है ld के थुरू यह प्रिंट कराते है next है आपका ch equal to 200 ch को आप d में print करावना चाहते है तो यहाँ भी कोई error नहीं है कोई दिक्कत नहीं है आपका unsigned a 25 है और long unsigned यहाँ पर देखिए long unsigned है और b 25 है यहाँ पर constant को आपने l दिया तो यहाँ पर इसमें एक चीज़ है कि b के लिए इस b के लिए आप percent u यूज नहीं करेंगे आप l u यूज करेंगे क्यूंकि long unsigned है और इसके लिए a के लिए a तो आपने यहाँ पर unsigned दिया हुआ है तो l u use करेंगे क्या दूर हो तो long तो है नहीं कहीं भी यह क्या लिए इसको इधर कर दीजिए इसको इधर कर दीजिए बस इतना होगा अगला है long float a equal to this unsigned double b equal to 25 lf और d तो इसमें b के लिए क्योंकि b आपने क्या किया है unsigned double unsigned double किया हुआ है तो यहां पर इसके लिए तो ठीक कर दिया lf यह percent d नहीं होगा percent d तो integer के लिए होता है यह तो unsigned double है तो यहां होगा percent lf a आपका 25.345 है b आपका एक pointer है b में address दिया अब a जो आपने print कराई है percent f से कोई दिकत नहीं है b आपने percent u से कराया तो कोई error नहीं है state whether the following statement are true or false storage for register storage class variable is allocated each time the control reaches the block in which it is present प्रेसे समझे register storage class variable की हर बार जब भी control आप भेजेंगे तो भी हर बार होगा बिल्कुँ सही है कि वन static और extern होते हैं जो अपनी value retain करते है most of the times we need to use automatic storage class variable बिल्कुँ सही है अगर आपने बात में कर रखा है आपका function यहाँ पर है तो इसको यह available नहीं होगा अगर आपने बात में कर रखा है यह तो गलत हो गया आपनी का काम नहीं है तो static करता है if the CPU registers are not available the register storage class variable are treated as static static नहीं यह auto की तरह होगा treat static की तरह नहीं the register storage class variable cannot hold float values register storage class यह सही बात है क्योंकि अगर आप 16 bit compiler ले c c plus plus का turbo c तो integer कितना hold करता है integer के बास माली जह 2 byte है float तो 4 byte करता है 4 byte कहां जाएगा इसी लिए following program calculate the sum of digit of the number 1, 2, 3, 4, 5 go through it and find out why it is necessary to declare the storage of the variable sum as static अब इसको static करने का main चीज़ यह है कि जब एक बार आप इसको समझेए क्या कर रहे हैं आप इस function को इसी function को आप बार बार कॉल कर रहे हैं कि एक तरीके से यह recursion है तो recursion में क्या होगा कि जब भी आप पहली बार जाएंगे तो इसने एक value निकाली वहले जह 5 निकाली यहाँ पर यह 5 निकालेगा उसके बाद 5 sum equal to 0 किया हुआ sum equal to 0 तो हम sum equal to 0 कैसे कर सकते हैं बगएर 0 किये इसको static बना दी sum equal to 0 हो गया एक बार 5 आएगा फिर अगली बार आप क्या करेंगे 5 के साथ जब next time इसको call करेंगे तो यह जिस sum है इसको value retain करनी है तो 5 plus 0 था पहले अगली बार यहां से 4 निकल के आएगा तो 5 plus 0 में 5 मतलब है अगली बार क्या आएगा 4 और एड करना है तो 5 plus 4 अगर यह 5 चला जाएगा तो 4 किसके साथ एड होगा इसलिए इसको static लेना पड़ा पहले का मतलब है कि यह recursive sum of digit है इसको 0 से रिष्टाइज करना है इसलिए static लिया static in sum equal to 0 एक ही बात है और हर बार function call में इसकी value retain होनी है